हेलो फ्रेंड्स, जब हम इम्यूनाइजेशन की बात कर ही रहे हैं तो pregnancy की इम्यूनाइजेशन की भी बात हम जान लें। pregnancy का इम्यूनाइजेशन बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि जो एंटीबॉडीज़ तैयार होती हैं वो माँ और बच्चे दोनों को उस डिजीज़ से प्रोटेक्शन देती हैं। आवल या प्लेसेंटा के थ्रू ये एंटीबॉडीज़ बच्चे में जाती हैं और क्योंकि लाइफ के शुरुआती मंथ्स में बच्चे में खुद की एंटीबॉडीज़ नहीं होती तो ये बहुत ही लाभदायक साबित होती हैं। जो नाम आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं ये वैक्सीन्स pregnancy में दी जा सकती हैं। टेटनस की वैक्सीन्स कब कब देनी है ये अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। इसके अलावा डिफ्टीरिया पर्ट्यूसिस और इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन भी pregnancy में दी जा सकती है, इनफैक्ट दी जाती है। इन्फ्लुएंजा की इनएक्टिव वैक्सीन इस्तेमाल होती है, लाइव नहीं। इसके अलावा यदि कोविड बूस्टर का टाइम चल रहा हो या कोविड वेव हो तो कोविड वैक्सीन भी आपको दी जा सकती है pregnancy में और ये सेफ़ है। डिफ्टीरिया पर्ट्यूसिस, टेटनस और कोविड के अलावा कौन सी वैक्सीन्स दी जा सकती हैं जो आपने पहले स्क्रीन पे देखा था जो सेफ़ है, ये उन औरतों में दी जाती है जिनमें या तो एचआईवी है या डायबिटीज़ है, मतलब उनका खुद का इम्यूनिटी यदि कम हो तो। तो अब इन सारी इन्फॉर्मेशन के साथ हैप्पी गर्ल चाइल्ड डे। मैं हूं doctor Bushra Vasif, obstetrician and gynaecologist, Zara hospital, Bhopal. Have a happy and healthy life.